दरन्वी इशो क्लिप्स में आपका स्वागत है यूट्यूब का एक एक लौता चैनल आपको हर चीज के बार में नॉलेच में लिए क्या आपके सपनों में कभी प्रकट हुए हनुमान जी क्योंकि आप दिन भर उनकी शद्दा में रहते हो मान लो एक दिन अगर आपने बहुत ज्यादा ही भक्ति के साथ सुन्दर गान बोल दिया तो रात को क्या होता है मैं उनकी क्रपा को लेकर गोम रहा हूँ और उनकी क्रपा का एहसास मुझसे सब कुछ करवा रहा है कभी कभी जाने जो मजा प्यार में इंतजार में है वो मिलने में नहीं होता और सगुन उपासक मुक्ष न लेही तेनकहुराम भगते निजदेही मैं कभी न चाहता ना मैं आड अंबर करना चाहता हूँ क्यों यह चुमतकार कर दूँगा यह कर दूँगा अब आपको समने बात आई है जो आप कहरे हैं अब ही मैंने हनुमान बाहु गाया यूट्यूब पर मेरा अपना भी चैनल है रसराज जिमाराज के नाम से चोटा मोटा चैनल है हम सब जानते हैं तो हनुमान बाहु गया है तो मैं अभी द्वारिका दिली में सुन्दरकांट कर रहा था तो बाद में वो बंदा बहुत रोने लगा और उसके बाद बुला मैं कुछ माइक पर बोला चाहता हूँ उनके बेटे के लिए मैंने सुन्दरकांट किया था उनकी बेटे की विवाप तो अब जो सुन्दरकांट कर उन्हों ने बोला महराजी मुझे गले में कैंसर होया था और मैंने सुना था कि आपने बोला था कि अनमान बाउग रोगों से निवरती क्योंकि तुलसिदाजी को जब भेंकर रोग हुए तब उन्होंने अनमान बाउग लिखा तो कहता है मैं रोज सुनता था उसको बस अपने बिस्तर पर लेटे लेटे और आज वो दिन है कि मेरा ब्लड वो गले का कैंसर का दब हो गया ये उसका मानना है और मैं ये तो कोई बड़ी बात ही नहीं नासे रोग हरे सब पीरा ये मैं आपको बताऊं किसी को एक और ब्लड कैंसर था उसको बने ऐसे जा करें कोरोना टाइम में मैंने का मैं आपके घर वो मेरे बहुत खास है उनका नाम लेना ठीक नहीं है बहुत बड़े नामारे तो मैंने का कि मैं आपके घर सुन्दरकार्ण के विला गया मैं सुन्दरकार्ण मैंने करने से पहले जो मैं यग घर में करता हूँ वो उनके यहां किया मैंने उसमें मैंने नासैरो घरे सब पीरा इसका संपूर रखके हनुमान चालीसा से यग किया अरामरक्षा स्तोत्र से यक्य किया, जिससे मैं रोज करता हूँ, उसके बाद फिर मैंने सुन्दरकांट किया, मैंने शव्द बोलना ही पड़ता, मैं, हैनुमान जी करपा से हमने सुन्दरकांट प्रारम किया, तो जल रखा, जल रखा, उसके बाद उनको जल वाद में पिला मैं सोचता हूँ कि पता नहीं क्या हो रहा है तुम तो बस करते चलो बस जबते चलो जिन्दगी जाये जारी है रोज हर पल ब्राम भजलो करने कराने वाला तो वो है माध्यम वो है आपने का हनुमान जी कभी प्रगड मैं जूट बोलने का क्या और कहा हनुमान जी प्रगड नहीं है बताईए मैं अभी एरपोर्ट से चला तो हनुमान रोड आई बीच में हनुमान रोड आया क्या है यहां आया तो आपके गले में हनुमान जी यहां बैठा तो हनुमान जी मैं गाड़ी में बैठता हूं तो हनुमान चालीसा करता हूं यह सब मेरे पास राम नाम का र और जोए करना है अनुमान जी साथ में हैं है अनुमान जी स्वामि राम-कृष्णि-परभंस्त तो मा क्यू पास न करते थे। मा, आमी दूरगा, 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 करते-करते ब्योश हो जाते हैं, रगट हो जाती थी मा, कभी भोजन लेके, तो कहते हैं, उनकी स्तनों का उभार आ गया था, छाती पर स्तनों का उभार आ गया, मा क्यों पासना करते-करते, इस्ट उतर नहीं लगता है यह नहीं फैल आ रहे हैं और वो कर रहे हैं वो सब ऐसे नहीं उतरता इस्ट इस्ट तो चहरे पर आ जाता है हनुमान जी की भक्ती करने वाले का चहरा बोले लगता है ताकत और शान्ती और विनम्रता उनके जैसे विनम्रता और हर समय प्रसन्न दा किसी ने कुछ कहा अच्छा ठीग गया हर समय प्रसन्न दा और फिर डाउन टू अर्थ हनुमान जी का सबसे बड़ी क्वालिटी है सुन्दर कंड में पांच बार बड़े बने और लेकिन यह नहीं बड़े ही बने हैं उनी लगो रूप पवंस लेई हनुमान जी इसका में लगो क्वालिटी यह काम करते बड़े बनके रहते छोटे और हम लोग काम करते बड़े छोटे अब बनते हैं हम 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 एटम बम समझते हैं अब आपको यही है अनुमान जी की भक्ति करने पर अगर उचाई जीवन में प्राप्त करने के बाग आपके अंदर डाउन टू अर्थ नहीं आया आपको जुकाव नहीं आया विनम्रता नहीं आयी तो आपने कुछ नहीं पाया दो कौडी का है आपका सम्मान दुनिया ये कहे, मिलते ही आपसे, यार बंदा है, यार, जितनी उचाई है, उतना सरल है, गाड़ी में जाते हैं कभी किसी गरीब आदमें देखे, शीशा खुल जाए ना इधर आव बिटा, कोई हमारे पास हमारे वरकास काम करते हैं, सब जो हमारे साथ काम कर रहे हैं, कभी द्रवीत हो जाए तब हनुमान जी के भगत है और हम बड़ा बहुत बनना चाहते मनला नकली दिखावा हनुमान जी जब उपर बैठे हैं तो दूसरी बार रावन को देख रहे पहली बार कब देखा जब सोया था लंका में गोमते गोमते देखा जैसे ही रावन के महल में गुसे मच्छर बने गोमरेदे मच्छर जोटा जैसे ही देखा इतनी सुन्दर इस्त्री रावन की सेज़ पर क्या सोच रहा हनुमान ये तेरी मान नहीं हो सकती रावन को क्या कावी बिशने सो परिनार लिलार गुसाई जो अपनी इस्त्री को छोड़कर पराई इस्त्री को बुरी रहजरों से देखता है भगवान उसको तजव चौत के चंदर की नाई सुन्दरकान भगवान उसको चौत के चंदरमा की तरह त्याग देते है चौत का चंदरमा जिसको भगवान श्री कृष्ट ने देखा था और कलंक लग गया था इसलिए उस व्यक्ति को भगवान ये समझ लेता है कि तुही कलंक है तुही चौत का चंद्रमा आप तुझे कभी देखूंगा नहीं और आप सोचो जिसकी और भगवान देखना बंद करते हो कर लेगा जिए उसको ऐसे ही बहुत सारे क्लिप अपलोड की हैं इस चैनल पर चैनल को एक्स्प्लोर करो देखते जाओ और सीखते जाओ आप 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 आप